साधना के आरंभिक काल में अनेक महापुरुषों ने मेरी यात्रा कराई और वे दिव्यात्माएं श्री हनुमान जी महाराज की कृपा से प्रेरित होकर ही मेरे साथ सहयोग करती गईं। ऐसी एक महान विभूति हैं पूज्य swami chaitanya keerti जी। चैतन्य कीर्ति जी ओशो के उन अंतरंग सन्यासियों में से हैं जो सदा उनके साथ रहे। अंतरंग सन्यासी ओशो के swami chaitanya keerti जी, अंतरंग माने इनर सर्कल के, अर्थात प्रत्येक गुरु के एक आंतरिक घेरे के, इनर सर्कल के कुछ विशेष शिष्य होते हैं, उनमें से swami chaitanya keerti एक हैं। और इनको ओशो ने अपना सारा जो भी इनका साहित्य था, इनकी अमृतवाणी थी, उसको प्रकाशित करने का दायित्व सौंपा था। swami chaitanya keerti ने ही सबसे पहले ओशो का जो एक समाचार पत्र था और जो पत्रिका थी वह प्रकाशित की थी। उसके बाद धीरे धीरे जितना भी ओशो का साहित्य प्रकाशित होता गया, उन सब के संपादक swami chaitanya keerti ही थे और सर्वाधिक समय उनके साथ व्यतीत करने का इनको सौभाग्य प्राप्त हुआ। swami chaitanya keerti मुझे अपने साथ हिमालय की यात्राओं पर लेकर गए और इन्होंने स्वयं मुझे कहा कि तुम्हें मेरे साथ चलना है और तुम्हारी आगे की बहुत यात्राएं होनी है। और ये बड़ा संयोग की एक घटना थी इनसे मिलना। मेरी धर्मपत्नी चित्रकार हैं, तो दिल्ली में अंसल प्लाजा में ओशो वर्ल्ड गैलेरिया, तो उन्होंने कहा वहाँ पर मैं चाहती हूँ मेरी चित्रकला की प्रदर्शनी लगे। कुछ मित्रों से बात की तो उन्होंने कहा वो बहुत हाई फाई जगह है, वहाँ सोचना भी मत, क्योंकि वहाँ पर केवल ओशो सन्यासियों का ही काम प्रदर्शित किया जाता है, जो ओशो का सन्यासी नहीं है उसका काम वहाँ पर नहीं लगाया जाता। तो खैर फिर भी हम चले गए यूं ही घूमते घामते। तो वहाँ पर संयोग से उस दिन swami chaitanya keerti और माँ योग नीलम दोनों ही थे और उनसे बातचीत हुई। उन्होंने बिंदु का काम देखा और काम देखने के बाद swami chaitanya keerti जी ने कहा कि ये तो एक सन्यासी का काम है। तो हमने कहा हम तो कोई सन्यास वन्यास से परिचित नहीं हैं। तो उन्होंने कहा कि सन्यास कोई बाहरी क्रिया नहीं है, सन्यास एक भीतरी घटना है जो घट जाए तो व्यक्ति सन्यासी हो जाता है। तो इन चित्रों को देखकर तो यही आभास होता है कि ध्यान की गहराइयों से उतरे हैं और उन्होंने पिछली किसी भी परंपरा का निर्वाह ना करते हुए बिंदु की दो चित्रकला प्रदर्शनियाँ वहाँ पर आयोजित की। अब ये देखिए कितनी बड़ी घटना कि तत्काल जो व्यक्ति सूक्ष्म दृष्टि रखता है, गहरी दृष्टि रखता है, वो उन पुरानी मान्यताओं को जो कि एक बंधन होती हैं उनको तत्काल वो वहाँ पर तोड़ देता है।
अलग कर देता है, हटा देता है, कुछ नया निर्माण करता है। और उसके बाद स्वामी चैतन्य कीर्ति मेरे साथ जो उनका आत्मीयतापूर्ण व्यवहार रहा, वात्सल्यपूर्ण व्यवहार रहा, बिल्कुल एक गुरु के समान वे यात्राएं कराते गए, गुरु बनकर ही यात्राएं कराते गए और बहुत कुछ उन्होंने मुझे सिखाया, बहुत कुछ। वे गहरे सूत्र दिए ध्यान के जो सामान्यतः वे कहीं पर भी उद्घाटित नहीं करते हैं। तो चौदह वर्ष बाद उनसे पुनः मिलना हो रहा था, लेकिन संयोग रहा कि मैं किन्हीं कारणों से नहीं जा सकता था। तो मैंने फिर अपनी धर्मपत्नी bindu popli को कहा कि वे जाएं और स्वामी जी से मिलें। वे गई osho dhaam में और वहाँ पर स्वामी जी से उनकी जो बातचीत हुई उसकी रिकॉर्डिंग आपको दिखा रहे हैं और ये बता रहे हैं कि उन्हीं दिनों शुरुआती दौर में जब वो पेंटिंग एग्जीबिशन लगने वाली थी, तब उन्होंने कैंप माँ योग नीलम का किया और माँ योग नीलम ने ही बिंदु को संन्यास्त किया। तो ये एक भूमिका है। अब आप स्वामी चैतन्य कीर्ति जी की कुछ ऐसी बात जो कि वो बहुत ही कम बताते हैं, हम उनके ही श्रीमुख से सुनेंगे और आप इसका रसपान कीजिए।
प्रणाम स्वामी जी,
प्रणाम।
बहुत बहुत स्वागत है आपका। और सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहती हूँ स्वामी जी कि आपने जो प्रेम हम पे बरसाया, eeshaan mahesh पे बरसाया, उसके लिए तो कोई शब्द ही नहीं है। और ईशान जी तो हमेशा जिन भी संतों का नाम लेते हैं उसमें आपका नाम शीर्ष पे रहता है कि स्वामी कीर्ति ने मेरी हाथ पकड़ के यात्रा कराई हिमालय की। और ध्यान, हिमालय की ध्यान यात्रा, हिमालय की यात्रा तो एक यात्रा है, पर जो उसमें ध्यान के गहरे अनुभव उनको हुए, उनको ल, उसके लिए वो आपको बहुत श्रेय देते हैं। और मुझे आज भी वो दिन याद है जब आपने एक बार यूं ही कहा था कि ईशान तैयार रहना, हमारे साथ यात्राओं पे चलना है। तो ईशान जी तो बहुत कम ट्रैवल करते थे, पर आपके माध्यम से जिन जिन भी वो स्थानों पे गए और जो जो भी उन्होंने गहरे अनुभव पाए, उसके लिए वो हमेशा आपके आभारी हैं। और मैं आपसे कुछ इस विषय में जानना चाहती हूँ कि आप आपने जो उनकी यात्रा करवाई, ये ये कैसी प्रेरणा थी, ये क्या दैवी संयोग, या आप कुछ कहिए स्वामी जी इस विषय में।
ईशान जी को मेरे प्रणाम कहना, और मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैंने यात्रा नहीं कराई, osho ने करवाई।
जी जी।
osho ने मुझे उनके निकट आने के लिए चुना, या अस्तित्व ने ऐसा आयोजन किया कि हम मिले।
जी।
ये वैसे सिर्फ संयोग की बात ही नहीं है, ये कुछ कुछ न कुछ पूर्व निर्धारित ही होता है किसका किससे मिलना।
जी जी।
ये जो ऊपर की शक्तियां हैं वो एक दूसरे को निकट लाती हैं।
जी
ऊपर यानी जो <clears throat> ऊर्ध्वगामी शक्तियां हैं जो हमें हमें यात्रा पर ले चलती हैं, हमें अपने विकास के लिए, और हमारा विकास यानी आंतरिक विकास।
जी जी
और ये यात्रा बाहर की तो है नहीं, चाहे हिमालय जाएं या कहीं और जाएं या गंगा स्नान करने जाएं, ये ये अंतर यात्रा है।
जी
और आपको स्मरण होगा कि आपका जो पहला कैंप आपने किया था उसका नाम भी अंतर यात्रा था।
जी। मुझे मुझे बहुत हैरानी हो रही है स्वामी जी कि ये आपको कैसे याद है, क्योंकि आपके बोलते बोलते मुझे वो समय स्मरण आ रहा था कि कैंप का नाम भी ऐसा ही था। फिर मैंने एक पेंटिंग एग्जीबिशन करी थी ओशो वर्ल्ड में, और मतलब मैं कहूँ तो आपने ही वहाँ पर एंट्री दिलवाई थी, तो उसका शीर्षक भी हमने अंतर यात्रा रखा था।
ओशो ने जो अपने प्रारंभिक शिविर लिए उनमें से एक जो बहुत बहुत मूल्यवान शिविर है सबसे ज़्यादा, जिसमें शरीर, मन, आत्मा की जो कैसे संतुलन हो आपस में, कैसे सम्यक विश्राम हो, सम्यक श्रम हो, सम्यक निद्रा हो, सम्यक सारा सम्यक जीवन के बारे में है।
जी।
और वो उस सीरीज़ का नाम अंतर यात्रा है, इनर जर्नी।
हम्म
वो अंग्रेज़ी में भी अवेलेबल है।
हम्म
और हम सब ऐसे सहयात्री हैं अंतर यात्रा के लिए।
हम्म बिल्कुल। हमें दिखता है कि शरीर से ट्रैवलिंग हो रही है, पर वो ट्रैवलिंग तो कहीं भीतरी तलों पे होती है।
हाँ, यस यस यस।
और आपका स्नेह, आपका जो सानिध्य जो भी रहा वो बहुत ही अमूल्य रहा ईशान जी के लिए, और आपको इसीलिए <laughs> बार बार वो नमन करते हैं। और स्वामी जी एक छोटी सी और बात थोड़ी आपकी पर्सनल में पूछना मुझे अभी ध्यान आया कि एक ऐसा भी समय रहा होगा जब आप ओशो को नहीं जानते होंगे, और तब फिर आप ओशो से कैसे मिले, और मतलब कैसे आपका ओशो जगत में आना हुआ, और ओशो जगत से पहले तो जो आपका ओशो के साथ एनकाउंटर, मतलब जो पहला मिलन, मुझे लगता है आपने कई बार सुनाया है ईशान जी को, पर मुझे जैसे होता है ना कि कुछ इंस्टेंसेस ऐसे होते हैं जिनको बार बार सुनने का, जानने का मन होता है, तो थोड़ा।
उन्नीस बीस वर्ष की उम्र तक तो मैं ओशो से नहीं जुड़ा था, लेकिन समझो कि बीसवां वर्ष शुरू शुरू हुआ होगा या उन्नीस एंड हो रहा होगा, उस समय मैंने कुछ ओशो की रचनाएं पढ़ी जो धर्मयुग में प्रकाशित होती।
जी।
धर्मयुग में, जैसा कि नाम ही धर्मयुग है, तो धर्म चर्चा एक स्तंभ था जिसमें सारे संतों महात्माओं के लेख निकलते थे और मैं नहीं पढ़ता था क्योंकि मुझे लगता था कि ये तो बकवास है पुराने ज़माने की, इसको क्यों पढ़ना। मैं थोड़ा जैसे संत कबीर को पढ़ चुका हूँ तो वो रेवोल्यूशनरी बातें करते हैं कि मंदिर मस्जिद जाके क्या मिलेगा, इन मुल्लाओं से क्या मिलेगा, इन पंडितों से क्या मिलेगा। तो इस प्रकार से मैं कोई बहुत रुचि नहीं लेता था। फिर मैंने सोचा कि धर्मयुग का ये ये विशेष स्तंभ मैं छोड़ देता हूँ, तो मैं कहीं पक्षपात से तो नहीं आगे बढ़ रहा हूँ उसमें। तो मैंने कहा अब की बार जो होगा, जो भी होगा मैं पढ़ूँगा। और उसमें लकीली ओशो का था।
वाह, मतलब गुरु कैसे चुनते हैं।
हाँ
पहले तो आपके मन में ये बीज डाला कि ये अंक नहीं छोड़ना, और क्या अद्भुत।
हाँ हाँ। तो फिर वो उसमें निकला क्या मनुष्य एक यंत्र है एक, और ओशो ने उसकी व्याख्या की कि हम कैसे यंत्रवत व्यवहार करते हैं।
हम्म
हमें कोई प्रशंसा कर देता है तो बहुत मस्त हो जाते हैं, हमें कोई भला बुरा कह देता है तो हम नाराज़ हो जाते हैं और क्रो, क्रोध आ जाता है हमें।
हम्म,
तो रिमोट कंट्रोल हमेशा दूसरों के हाथ में होता है हमारी लाइफ का।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये तो यंत्रों जैसा व्यवहार है कि बटन दबाया पंखा चल पड़ा, ऐसा तो मनुष्य को नहीं होना चाहिए।
हम्म
उन्होंने उसके लिए एक शब्द यूज़ किया, हमें प्रतिसंवेदन करना होता है, प्रतिक्रिया नहीं।
हम्म
जो मनुष्य ध्यानी है, साधक है, वो अपने जीवन में प्रतिक्रिया छोड़े और प्रतिसंवेदन करे।
हम्म।
तो वो उस समय मुझे कुछ इंसाइट मिल गई कि ये व्यक्ति सही बात कर रहा है।
हाँ, जैसे कहते हैं कि रिएक्शन नहीं देना Osho, you have to response to that situation.
हाँ, रिएक्शन नहीं करना। हाँ, तो वो रिस्पांस में आप भले एक दिन बाद रिस्पांस करें, लेकिन उसमें सुविचारित होगा, सचेतन व्यवहार होगा आपका।
हम्म। सचेतनता।
हाँ, तो ये बात मुझे जम गई। और फिर मैंने पुराने अंक ढूंढे और सब निकाला, कहीं ओशो हैं तो पढ़ूँ मैं। उसमें आचार्य रजनीश कहते थे उनको, तो मिल भी गए मुझे लाइब्रेरियों से बहुत सारे अंक, और जिसमें मैं निकाल लाया, पढ़े।
जी।
तो और और कोई उपाय नहीं था कि कोई किताब हो मार्केट में, ऐसा कुछ था नहीं,
हम्म
क्योंकि पता भी नहीं था कि कहाँ छपा है कुछ। उथल पुथल चल रही थी ओशो के विचारों से।
हम्म
और फिर मैंने उनकी अध्यात्म वाली जो अच्छी किताब है, सबसे अच्छी किताब है, जिन खोजा तिन पाइयाँ, कुंडलनी योग पर, वो मैंने मंगवाई।
हम्म हम्म।
वो तभी छपी थी जब मैं इक्कीस साल का हो गया था।
जी।
तो वो मैंने मंगवा ली, पढ़ी, और उसको आधा पढ़ा होगा मैंने, और मैंने टिकट कटाई, बॉम्बे चला गया।
हाँ, मुझे यही प्रसंग मुझे
हाँ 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 कि मैंने कहा अब इतनी गहरी बातें हैं कि मेरे ऊपर से निकली जा रही हैं।
आपसे पूछना था कि हम्म
इक्कीस साल का व्यक्ति, उस समय का व्यक्ति, इतने सात शरीरों के रास्ते, सात चक्रों के रास्ते, कुंडलिनी की अंतर यात्रा, ये सब एक मिस्टिकल जगत था।
हम्म बिल्कुल।
तो मैंने कहा ये पढ़ने का मामला नहीं है, ये जीने का मामला। तो मैं जाता हूँ उनके पास। पढ़ाई छोड़ दी मैंने और मैं उनके पास बॉम्बे चला गया।
हम्म
उन्होंने संन्यास दिया और तब से मैं उनके साथ हूँ। सेवेंटी वन की बात है ये।
संन्यास यूं ही तो नहीं दे दिया होगा, आप किस तरह मिले? क्योंकि उस समय तो ओशो व्यक्तिगत रूप से एक एक को देते थे, मतलब खुद ही।
हाँ वो <clears throat> हाँ,
तो आपका उनसे भेंट कैसे हुई, पहली भेंट?
मैं गया उनके अपार्टमेंट पर वुडलैंड में, जहाँ उनका ए वन अपार्टमेंट था, और माँ लक्ष्मी उनकी सचिव थी।
जी।
उनको बताया कि मैं उनसे मिलने आया हूँ। तो कहती भैया मैं ऐसे तो मिलने नहीं दूंगी, पहले दो चार दिन आप उनके प्रवचन सुन लो।
हम्म।
कोई सुना तो था नहीं, सिर्फ किताबें पढ़ी थी।
जी जी जी।
उन उन दिनों वो पाटकर हाल या षणमुखानंदा हाल में प्रवचन देते थे, उनका अपना स्थान था नहीं। तो मैंने कहा नहीं, वो तो मैंने जो जानना था, पढ़ना था, पढ़ लिया, अब तो उनको दर्शन करने हैं, मुझे उनको मिलना है।
हम्म हम्म।
तो कहती है नहीं, कुछ दिन रुकना पड़ेगा। तो फिर मैं बैठा रहा थोड़ी देर। मैंने कहा ये खुद ही बाहर निकलेंगे, मैं पकड़ लूँगा, अपने <laughs> अपने फ्लैट में ही रह बैठे हैं ना वो, तो कभी तो बाहर आएंगे।
जी जी।
एक घंटा बीत गया, वो नहीं आए बाहर।
हम्म
चार बजने को आ रहे थे और चार बजने पर आपको लगता है कि वो सूचना पत्र में लिखा था कि भगवान श्री से मिलने का समय ढाई से चार तक, ऐसा कुछ लिखा था, या साढ़े तीन तक।
हम्म।
तो मैंने कहा वो कहेगी कि जाओ, टाइम पूरा हो गया उनके मिलने का।
जी जी।
तो मैंने उनको कहा कि आप मुझे एक नोट पैड दो और मैं उनके नाम दो लाइनें लिखता हूँ और जैसा वो फिर कहेंगे मैं मान लूँगा, उनके पास मेरी ये सूचना ले जाओ। तो वो भी मान गई। तो मैंने लिख के दिया और ले गई और एक मिनट के भीतर ही वापस आ गई, कहती चलो बुला रहे हो।
अरे वाह।
<laughs>
और स्वामी जी, आज मैं कर ही लेती हूँ साहस कि आपने उस नोटपैड पे लिखा क्या था?
हाँ,
उसने।
मैं मैंने लिखा था, भगवान श्री मैं पानीपत से यहाँ तक आया हूँ, रास्ते में कोई बाधा नहीं आई, और मैं क्या कहना चाहता हूँ नहीं कह पाऊँगा, मैं इतना ही कह सकता हूँ कि मैं आ गया हूँ, यही मेरी अभिव्यक्ति है।
जी। ओ।
और बीच में एक लाइन थी कि पानीपत से यहाँ तक आने में कोई बाधा नहीं आई, लेकिन अभी आप थोड़ी दूरी पर बैठे हैं और मैं यहाँ, तो ये कैसी दीवार है बीच में।
हाँ। ओह।
तो ओ, फिर मैं क्या कहना चाहता हूँ नहीं कह पाऊँगा, लेकिन मैं आ गया, ये मेरी अभिव्यक्ति है। उन्होंने पढ़ा और फट से बुला लिया।
और ये आप बता रहे हैं कि आप इक्कीस वर्ष के थे, और मतलब कुछ भी आपने बनावट नहीं की जो।
हाँ, इक्कीस वर्ष का। नहीं नहीं, बिल्कुल वो अंदर से आई बात।
और ये बात, ये ऐसी बात है जो osho ही समझ सकते हैं कि यही मेरी अभिव्यक्ति है।
हम्म। और मैं ये कह सकता हूँ कि माँ लक्ष्मी परफेक्ट सेक्रेटरी थी, उसने मेरी बात पढ़ी नहीं, सीधा ले गई।
क्या बात है।
हाँ, अब बीच में उसने अपना इंटरप्रिटेशन नहीं किया।
बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ, तो ये अच्छा लगा मुझे कि वो,
हाँ, क्योंकि अगर शब्दों को वो पढ़ती तो कहती ये तो कोई बात ही नहीं है, ये तो कोई अभिव्यक्ति है ही नहीं, ना तुम भाव से भरे हो ना कुछ, कि बस आपका आना ही टोटल, आ आ जाना मतलब पहुंच जाना।
हाँ, हम्म, हाँ हाँ हाँ। और फिर उस समय वहाँ माँ आनंद मधु रहती थी, जो मुरारजी भाई की भतीजी थी।
जी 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 जी।
तो उन्होंने इंटरकॉम पर osho ने उसको बुलाया था कि पहले मेरे से बातचीत की कि कैसे आना हुआ। तो मैं तो सिर झुका के बैठा रहा कि मेरे से आवाज़ ही ना निकले भीतर से, और उनको देख भी नहीं पाऊँ क्योंकि आंखें चुंधिया जाएं उनको देखकर, इतना उनका तेज था। तो फिर दो तीन बार उन्होंने पूछा कैसे आना हुआ, तो मैंने कहा, अपने को समझाया भीतर के कुछ तो बोल कि दो तीन बार मैंने कहा मैं आपके पास रहने आया हूँ, यहाँ मेरे पास। फिर ठहाका लगाया और कहा अच्छा मैं समझा, तुम संन्यास लेना चाहते हो। तो मैंने कहा कि जैसे, हाँ, अपने को तो पता ही नहीं था संन्यास का उस समय तक, शुरू अभी अभी शुरू हुआ था एक साल पहले।
पता नहीं। हाँ। हम्म, जी
मैं चार सितंबर को उन्होंने उन्हें मिला, तो छब्बीस सितंबर सेवेंटी को संन्यास हुआ था।
जी। माँ आनंद मधु उनकी पहली संन्यास।
हाँ हाँ। तो माँ आनंद मधु को उन्होंने इंटरकॉम से प्रेस करके बुलाया, मधु माला लाओ,
अच्छा, उसी मोमेंट पे, पहली मीटिंग में ही।
उसी मोमेंट पे पहली मीटिंग में।
वाह।
अब कोई और बात नहीं, अब ना मैंने आज तक ध्यान किया, ना <laughs> मैंने आज तक कुछ मतलब संन्यास के बारे में जाना।
हाँ, नहीं तो लोग कई सालों साल ध्यान करने के बाद विचार करते हैं कि संन्यास लें या ना।
हाँ हाँ, इतनी, हाँ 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 हाँ। और मैंने संन्यास वाले कपड़े नहीं पहने हुए, मैंने पैंट शर्ट पहनी हुई है, स्टूडेंट की तरह आया हूँ।
जी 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 जी।
तो मधु माला लाओ, और मधु माला लाई और उन्होंने मुझे पहनाई और कहा, नोट उनके लेटर पैड पर लिख के दिया, तुम्हें नाम देते हैं swami chaitanya keerti, और ये माँ मधु है, और ये मधु की कीर्तन मंडली कल शुरू हो रही है और ये गुजरात जाएगी, तुम इस मंडली में शामिल हो जाओ और तीन हफ्ते बाद माउंट आबू में ध्यान शिविर होगा, फिर वहाँ सारे आएंगे, वहाँ ध्यान होगा, और अभी तो जैसे मंडली में ध्यान चलेगा वैसे करना।
हम्म।
तो बस दो तीन हफ्ते के लिए। और नेक्स्ट मॉर्निंग, आज शाम को चार बजे संन्यास हो रहा है, और कल सवेरे चार बजे ट्रेन में बैठ के हम वलसाड नवसारी की दिशा में मंडली जा रही है हमारी।
हम्म।
और गजब की बात यह हुई कि उस मंडली में एक व्यक्ति था जो मेरा हम उम्र था, सत्य कृष्ण वेदांत,
हम्म।
वो नहीं जाना चाहता था
अच्छा।
मंडली में। उसको शामिल किया गया था पर वो जाना नहीं चाहता था। उसको लगता था मैं बॉम्बे ही रहूँ, क्योंकि मंडली में गया तो इंदौर कहीं मंडली गई हमारी तो माता पिता मुझे खींच लेंगे वापस।
अच्छा।
तो जब पता लगा कि वो नहीं जाना चाहता तो उसके कपड़े मुझे मिल गए।
अच्छा,
उसको कहा ठीक है तुम बॉम्बे ही रहो, और मेरे कपड़े भी तैयार हो गए।
क्या बात है।
हाँ, तो मैं उसके कपड़े पहन के, गेरुआ वस्त्र पहन के मंडली में शामिल हो गया।
जी, आपने कपड़ों की बात की तो मुझे एकदम याद आया कि एक बार मैं यहाँ कैंप अटेंड करने आई थी तो ईशान जी मुझे लेकर आए और आपने बोला था कि तुम भी रुक जाओ, एक दिन तो रुक ही जाओ, एक दिन तो अटेंड कर ही लो।
हाँ। हाँ। हाँ।
तब उन्होंने कहा था मैं रोब तो लाया नहीं हूँ ना, मेरे पास वाइट रोब है, या उस समय वाइट रोब ही होने वाला था।
हाँ। हाँ। हाँ हाँ।
तो आप अपने कम, कमरे में गए और वो वाइट रोब एक उन्हें दिया, और आपको मैं बताऊं वो रोब आज भी उनके पास है और अक्सर वो अपने प्रवचनों में उस रोब को पहनते हैं।
हम्म,
उस पर मैंने कुछ जापानीज से चांद लिखा है, चांद, और वो भी मैंने ओशो की पुस्तक से देख के जब ओशो, हाँ, तो और कितने वर्ष हो चुके हैं उस रोब को हम मतलब, और ऐसे ही इसी भाव से पहनते हैं कि स्वामी कीर्ति का मैं, और सबको बताते भी हैं अगर कोई पूछे कि ये रोब स्वामी कीर्ति का दिया हुआ है।
अच्छा। अच्छा, हाँ, ड्रॉ किया है। हम्म
<laughs> तो आप फिर अगले दिन जब वो जाने लगे तो मैंने बोला कि आप रोब वापस नहीं करेंगे, तब आपने कहा कि नहीं नहीं ये ये इन्हीं का है।
हम्म, इन्हीं का है।
तो काफ़ी देर तो उस पर आपका नाम भी लिखा रहा, क्योंकि पहले आप जैसे पीछे नाम लिखा रहता था।
हाँ हाँ हाँ।
तो बहुत अच्छा लगा स्वामी जी, क्योंकि बड़ी पर्सनल आपने बातें बताई, और बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। ओशो के विषय में तो हम कुछ कह नहीं सकते, वो तो महासागर हैं, महासूर्य सूर्य हैं, पर आपको देख लेते हैं और उनके सन्यासियों को, माँ मधु के साथ भी बहुत स्नेह रहा है ईशान जी का। वो भी मतलब जैसे पहली दृष्टि में उन्होंने एकदम रिकग्नाइज़ करा, और और माँ मधु ने जब जितनी पुस्तकें जब प्रकाशित हो चुकी थी, जब मिले माँ मधु से, तो सभी मंगवा के पढ़ी, राम कथा की, कृष्ण पे। तो ये भी एक दैवी संयोग रहा।
राइट,
ठीक है स्वामी जी, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत।
ठीक ठीक, यस।